तो ये जिस किसी को भी पता है बताना ज़रूर। मुझे तो इतना ज्ञान नहीं है, मालूम नहीं है कि ये सच है या झूठ है, कितने परसेंट सच है। कि जब से मैंने सुना है मैं खुद हैरान हूँ कि कहते हैं कि चौरासी लाख योनियों के बाद, चौरासी लाख योनियों की बात करते हैं कि चौरासी लाख योनियाँ हमें नाम तक नहीं याद है कि चौरासी लाख योनियों में कितने मतलब शरीर है। गाय है, भैंस है, कुत्ते हैं, बिल्ली है, सांप है, बिच्छू है, मच्छर है, शेर है, चीते हैं, जिराफ है, पता नहीं क्या क्या, हिरन है, पता नहीं कितने, बहुत से हमें अभी तक नाम ही नहीं सुना होगा। चौरासी लाख योनियों के बाद ये बड़ी मुश्किल से बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथि गावा। कहते बड़े मुश्किल से ये मनुष्य शरीर हमें मिला है और किस लिए मनुष्य शरीर मिला है। और एक बात से मैं बहुत परेशान हूँ, मैं जब से बात सुनी है, अगर आप में से कोई जानता है, समझता है, क्योंकि देखो महाराज जी जो aniruddhacharya महाराज जी ने कहा है तो कहते वो तो सदगुरु है, महाराज जी परम पूज्य है, तो उनको ज्ञान है हर चीज़ का, तभी तो हमें कहा है, हमें संबोधित किया, हमें ज्ञान दिया। तो कहते हैं कि ये कितने परसेंट सच है, हम कितना मानते हैं, क्योंकि हमें तो पता नहीं इस बारे में, तो हमने इसलिए वीडियो बनाया कि हो सकता आप में से किसी को ये कि कहते थे हम महाराज जी से तो नहीं पूछ सकते जाके कहाँ महाराज जी मिलेंगे कि महाराज जी ऐसा होना चाहिए, तो हमने सुन लिया है तो साक्षात्कार तो नहीं हो सकते नहीं, तो एक दूसरे से हम पूछ सकते हैं। तो आप वीडियो देखिए, आप अगर आपको ज्ञान है, पता है तो ये सच है तो कितने परसेंट हमें ऐसा करना चाहिए, महाराज जी ने जो हमें कहा है वो बात माननी चाहिए नहीं माननी चाहिए, इस पर अमल करना चाहिए कि वास्तव में जो महाराज जी ने कहा है कि वो सच ही कहा होगा, कि झूठ तो कहा नहीं होगा, तो हमें मानना चाहिए। तो आप जी को बताता हूँ ये बातें जो है कि महाराज जी ने कहा है कि छोटी सी बात है, ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगा, कि जिसको भी पता है कि वास्तव में कि हाँ ये सच है, ऐसा ही होना चाहिए, तो ज़रूर बताएं हमें, क्योंकि हम भी इसी के इच्छुक है, जानना चाहते हैं, क्योंकि हमें इसके बारे में पता ही नहीं है, नॉलेज ही नहीं है। तो इसीलिए मैंने वीडियो बना के सोचा कि वीडियो जाएगा तो आप लोग कोई ना कोई ज़रूर सजेशन देंगे। कि अभी एक छोटा सा वीडियो देख रहा था महाराज जी का, शॉर्ट में देख रहा था, शॉर्ट वीडियो देख रहा था, तो उसमें एक वीडियो आया था, कोई बहन पूछ रही थी, तो सवाल के जवाब में महाराज जी ने ये बोला <clears throat> कि जो कुत्ता होता है कुत्ता घर के बाहर ही रखना चाहिए, कुत्ता घर के बाहर ही अच्छा लगता है। कुत्ते के प्रवेश से घर अशुद्ध हो जाता है, कुत्ते को घर में नहीं रखना चाहिए। तो ये कितना सत्य है? तो ये तो देखो सच है, महाराज जी ने वही तो बोला कि हाँ वास्तव में, क्योंकि हमें इतना ज्ञान नहीं, हम सभी तो पाल लेते हैं कि बख्श लेना, अपने घर में भी एक कुत्ता है। इसलिए मैंने सोचा कि देखो अब महाराज जी से हम कहाँ सवाल जवाब करेंगे, वीडियो बना के आप सभी से पूछ लेंगे कि अपने घर में भी है, कभी सोफे पे बैठता है, कभी सोफे पे सोता है, कभी बेड पे चढ़ जाता है, कभी कुछ करता, हम लोगों के साथ खेलता, अंदर ही रहता है, अंदर ही खाता है। मगर हाँ माना कि अलग उसका एक टिफिन सा है डब्बा, उसमें खाना खाता है, और कभी बांध देते हैं, कभी टहलने चला जाता है, आ जाता है, घर में ही रहता, कभी ज़्यादातर सोफे पर बैठ के सोता है, बेड पे भी सो जाता है, साथ में सो जाता है, खेलता है। तो ये कितने मतलब कुत्ते को वास्तव में कुत्ते के प्रवेश से, घर के अंदर प्रवेश से कुत्ता वो घर अशुद्ध हो जाता है। अगर ऐसा है महाराज जी ने कहा तो हमें बातें माननी चाहिए कि हाँ वास्तव में, क्योंकि ये हमें पूर्ण ज्ञान नहीं, हम तो अभी शिक्षक हैं, ओ सॉरी, हम अभी छात्र हैं, शिष्य हैं, हम अभी सीख रहे हैं। तो महाराज जी का ये कहते हैं अक्षर महाराज जी के जो वचन आते हैं वो समझाते हैं बहुत अच्छे से, माइक लेके कहते सामने वाला जो प्रश्न करता है माइक से, महाराज जी अच्छे से उत्तर भी देते हैं। तो बहुत से मतलब सुनने को मिलता है वचन, तो अच्छा लगता है। तो ये जो सुनने को मिला, तो क्योंकि अपने घर में भी कुत्ता है, तो मैंने सोचा आप जी जो संत आप महाराज जी के शिष्य हो, तो आप जी से प्रार्थना है कि आप जी बताओ कि वास्तव में ऐसा करना चाहिए, आप जी के पास भी होगा कि हाँ कहते जानवरों पे हमें दया करनी चाहिए, कोई भी पशु पक्षी हो सबको खिलाना चाहिए और इनके ऊपर तो दया करनी चाहिए। कहते अजगर करे न चाकरी और पंछी करे न काज, और संत मई का कहे गए कि सबके दाता राम, कि परमात्मा ही सबको खिलाता है पिलाता सबको ही, सबकी देखभाल वही करता है कि परमात्मा ने ही चौरासी लाख योनियों के बाद हमें इंसान बनाया है और हमारे अंदर और हमारे अंदर बुद्धि विवेक हर एक चीज़ दी, आंखें दी, आंखें तो सभी की होती हैं, पशु पक्षी कीड़े मकोड़ों की भी होती हैं देखने के लिए, हमारे अंदर वो सोचने समझने की क्षमता भी है, तो हम समझ सकते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? अब जैसे गाय को हम माता समान मानते हैं, तो इसी तरह हमारे बहुत ही कहते बहुत से पशु पक्षियों को हम लोग पालते हैं, तोते पालते हैं लोग, कुत्ते पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, तो हम शौक में पालते हैं। आजकल देखो कुत्ते हमारे साथ गाड़ियों में भी घूमते हैं और साथ सोते, एक साथ बिस्तर में, कहते हैं इंसान कुत्ते के साथ सो जाता है। तो कहते हैं ना कि बहुत ही ये तो अब कितने हद तक क्या, अब वास्तव में कहने वाली बात बहुत, तो इनके कुत्ते का नाम जो लेते हैं, कहते हैं तू कुत्ता है, कुत्ते की मौत मरेगा, हम्म तो कुत्ते का नाम इतना गलत यूज होता है और हम सभी कुत्ते को इतना लाड़ प्यार देते हैं और कहते जो काला कुत्ता होता, पंडित बताता है जिसपे सन की साढ़े साढ़े साती चल रही हो, वो वाले काला कुत्ता पाले, तो उसलिए भी मजबूरी में पालते हैं। तो उसको घर में रखने के लिए होता है। तो कितने हद तक सच है कितना झूठ हमें ये नहीं पता है। हम पे कोई गलत कमेंट ना करे, बस यही आप लोगों से प्रश्न किया है। अगर आप में से पता है तो हमें भी बताएं, क्योंकि हमारे घर में कुत्ता है और वो पालतू कुत्ता नहीं है, कुत्ता ऐसा था, बता देता हूँ। अभी पिछले साल बारिश के समय में कोई हमारे पड़ोस में किराए पे आए थे, तो मकान मालिक ने ऑब्जेक्शन किया कुत्ता नहीं आ सकता, तो बेचारा वहीं बैठ गया। बारिश हो रही चबूतरे पर, तो बिटिया ने मेरे बिस्कुट खिला दिया और वो दरवाज़ा छोड़े ही नहीं, तो दरवाज़ा बंद कर लिया। फिर दरवाज़ा खटखटाने लग गया, पैर मारने लग गया और कूँ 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 करने लग गया। तो हमें दया आ गई, तो दरवाज़ा खोला, अंदर घुस गया। बार बार इधर उधर छेड़ छोड़ के आए, बार बार वापस आ जाए। तो मैंने सोचा पता नहीं हो सकता है इस परमात्मा की इच्छा हो, इसका दाना पानी यही लिखा हो। तो मैं चल कोई बात ना जाने कितनी बार छोड़ा, दूर दराज छोड़ के फिर घूम टहल के आया है करता था। तो मैं इसीलिए सोचा कि ये कितने हद तक सच है कि कुत्ते का घर में प्रवेश घर अशुद्ध हो जाता है। तो ये कितने हद तक सही है ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो बस इतना ही पूछना था आप लोगों से। तो सभी जो महाराज जी के भक्त हैं, जो जानते हैं, अच्छी बात है, महाराज जी के करीब है, हम तो वहाँ तक पहुँच नहीं पाएंगे, इसलिए आप सभी से प्रश्न किया है, बताएं कि कुत्ते का जो घर में प्रवेश, घर अगर अशुद्ध होता है, कुत्ते को बाहर रखना चाहिए। तो देखो ये कितने हद तक से बहुत लोग अक्सर अपने घुमाते साथ फिराते हैं, घर में रखते हैं कुत्ते को, आते थे समझदार कुत्ते, बड़े बड़े नस्ल की पता नहीं कितनी कितनी नस्लें आ गई हैं। अब जैसे आर्मी में भी कुत्ते होते हैं। तो ये जो महाराज जी ने कहा, हमें तो कुछ बात कुछ हमें समझ में नहीं आई, क्या करना चाहिए, इसलिए हम आप सभी से पूछ रहे हैं। तो कैसा लगा हमारा प्रश्न, इसका उत्तर आप जी ने देना है, हमने कोई गलत का सलत नहीं, बस इतना ही आपसे पूछा है, तो ज़रूर बताएं।